C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है पाठ्थे चर्या पर आधारित श्रिंखला ध्वनी शाला तो आएए अब जलते हैं कक्षा आठ की ध्वनी शाला में प्यारे बच्चो आदाब आज हम आपको आपकी आठ्वी जमात की दर्सी किताब अपनी जबान का पहला सबख जो एक नजम है उसको पढ़ाएंगे और उस पे बात करेंगे बच्चो मैं आपकी दोस्त डॉक्टर चमर्रा एंसी इयाटी नई देली से तो ये नजम जो है मा का खौब के उन्वान से है मा का खौब नजम जो है ये अलामा इकबाल अलामा इकबाल की बहुत सी नजमें आप लोगों ने पढ़ी होंगी बहुत बड़े उर्दू के शायर जिन्होंने जिनका तराना हिंदी सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा या अपने पढ़ी होगी पहले जमात में इसी तरह लप पे आती है दूआ बन के तमन्ना मेरी जिन्दिगी शम्म की सूरत तो खुदाया मेरी इसी तरह से और नजमे जो उन्होंने पहाड और गलहरी के नाम से लिखी है मुकालमाती नजमे उन्होंने बच्चों के निए बहुत सी नजमे जो है बो लिखी है एक मकड़ा और मक्ही लिखी है पहाड और गलहरी लिखी है इसी तरह से और दूसरी नजमे जो है बच्चो मौजूनियत के साथ और उसी मुनासिब लव लहजी के साथ आप इसको पढ़िएगा मा का ख़ब मैं सोई जो एक शब तो देखा ये ख़ब बढ़ा और जिस से मेरा इस्तराब ये देखा के मैं जा रही हूं कहीं अंधेरा है और राह मिलती नहीं लरसता तडर से मिरा बाल बाल खदम काता देशत से उटना मुहाल जो कुछ वासला पाके आगे बढ़ी तो देखा खतार एक लड़कों की थी जमरुस से पोशाक पहने हुए दिये सब के हातों में जलते हुए वो चुप चाप थे आगे पीछे रवां खदा जाने जाना था उनको कहा इसी सोच में ती कि मेरा पिसर मुझे उस जमात में आया नजर वो पीछे ता और तेश चलता न था दिया उसके हातों में जलता न था कहा मैंने पहचान कर मेरी जा मुझे छोड़कर आगे तुम कहा गए छोड़ अच्छी वफा तुमने की जो बच्ची ने देखा मेरा पेच उताब दिया उसने मुझ फेर कर यू जवाब रुलाती है तुझको जदाई मेरी नहीं इसमें कुछ भी भलाई मेरी ये कहकर वो कुछ देर तक चुप रहा दिया फिर दिखा कर ये कहने लगा समझती हित्व हो गया क्या इसे तेरे आसुमों ने बुझाया उसे अलामा इकबाल देखे बच्चो आपने ये नाजम सुनी इसमें कुछ लवज हैं जो के मुश्किल लवज हैं हम उसके माने जो हैं वो जान लेते हैं फिर नजम की हम तश्री करेंगे और उसके मरकजी ख्याल को बताएंगे तो मानी है शब के माने होते हैं रात इस्तराब के माने बेचेनी लरजना कापना रह रह के माने होते हैं रास्ता सियाही, कालापन, अंधेरा देशत, खौफ, डर मुहाल, मश्किल हौसला, हिम्मत जमरुद, सब्स, रंग के खीमती पत्थर का नाम रवा, चलते हुए जमरुद सी पोशाक, हरा लिबास पिसर, बेटा जमात, गिरो पेचो ताप खाना, ये मौहावरा है, दिली दिल में घुस्से से घुटना बेकरार होना तो बच्चो देखे, इस में इस नजम में एक मा का खौब बयान कहागा है जो अपने बच्चे को अपने बेटे को ऐसी जमात के साथ देखती है जिनके हाथों में जलते हुए दुए है यानि खौब में वो देखती है कि बहुत सारे बच्चे है और वो उनके हाथ में दिये जल लहे है मगर उसके बेटे का दिया बुझा हुआ हुआ है और दूसरे लुखों के पीछे वो आइस्दा आइस्दा चल रहा है देखकर बेटी की जुदाई में रोती हुई क्योंकि उसका बेटा मर चुका है और बेटी की जुदाई में रो रही है तो बेटी की जुदाई में रोती ही मा को सदमा पहुशता है वो अपने बच्चे से शिकायत करती है कि उसे छोड़ कर क्यों चला आया और उसका दिया क्यों बज़ा हुआ है तो वो बच्चा क्या जवाब देता है उसके बारे में हम इस नजम में पढ़ते हैं तो अब उसको हम चुरू से फिर पढ़ते जाते हैं एक एक शियर और उसके बारे में बताते जाते हैं मैं सुई जो एक शफ़ तो देखा ये खाब बढ़ा और जिससे मेरा इस्तिराब ती कि मैंने खुआ देखा क्योंकि उस मा का बच्चा मर चुका है वो रो रही है बच्ची की जुदाई में गम में वो रोते रोते सो गई है तो कहती है तो एक राद सो ये शब के माईने होते राज़ तो मैंने खMastermaybe दिखा और इस तरह मिरी बेचयनी और बढ़ गई खुआब को देखे के बेचयनी बढ़ गई खुआब में देखे ज़र चीज़ें नजर आती है जिनको हम बहुत जादा महसूस करते हैं वही चीज़ हैं हमें खौब में जो हैं वो नदर आती है वोगिके वो अपने बच्चे को बहुत याद कर रही थी तो उसको अपना बच्चा जो है वो खौब में नदर आया और देखकर उसका बेचेनी और बढ़ गई ये देखा कि मैं जा रही हूँ कहीं उसने खौब में किया देखा खौब बैन कर रही कि मैं कहीं जा रही हूँ अंदेरा है और रहा मिलती नहीं सूरते हाल थी। आप भी देखें विचा जब कभी इस तरह की सूरते हाल होती है अप्छान बहुत डर जाता है तो एकदम रुआ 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 जो हैंना, वो काप ने लगता है, बाल-बाल जो है, वो काप ने लगता है कदम का ता देहशत से उटना मौाल मतलब खौफ जदा होके उसका कदम जो था वो देहशत से खौफ से डर से जो है वो उसका कदम उठाना मौाल हो रहा था मुश्किल हो रहा था जो कुछ होसला पाके आगे बढ़ी उसने का फिर मैं कुछ होसला अपना बरकरार रखा कुछ में और फिर मैं आगे बढ़ी तो देखा खतार, खतार कहते हैं लाइन को तो एक खतार लड़कों की थी बहुत सारे लड़के थे लाइन में उनकी खतार थी अब वो बता रही है कि जो लड़के थे तो वो क्या पहने हुए थे तो जमरुत सी पोशाक पहने हुए दिये सबके हातों में जलते हुए जमरुत थी पोशाक यानि हरे रंग की पोशाक जो है वो पहने हुए थे और दिये सबके हातों में दिया जो था सबके हातों में जला आता वो चुपचाप थे आगे पीछे रवा आगे पीछे वो चल रहे थे खुदा जाने चाना था उनको कहा हातों में दिये थे और वो चल रहे थे हरे रेंगा लिबास में ड़का था उन्होंने इसी सोच में थी कि मेरा पिसर मुझे उस जमाद में आया नजर मैं अभी यह सोच रही थी कि एकदम मुझे मेरा बेटा नजर आया पिसर के माइने होते हैं बेटे के मुझे उस जमाद में यानि उस गिरोह में जो बच्चे हैं उसमें उनको अपना बेटा नजर आया वो पीछे था और तेज चलता ना था वो पीछे चल लाता लेकिन तेज तेज ने चल लाता पीछे था आइस्ता आइस्ता चल लाता दिया उसके हाथों में जलता ना था और दिया भी उसके हाथ में जलावा दिया ने था बुझा हुआ था उसका कहा मैंने पहचान कर मेरी जहाँ पैचान कर उसकी मा कहती है कि मेरी जान, मेरे बेटे मुझे छोड़ कर आ गए तुम कहां, तुम मुझे छोड़ कर कहां पर आ गए मैं कितनी घमजदा हूँ तुम्हारी आद में जुदाई में रहती हूँ मैं बेखरार, पिरोती ही हर रोज अश्कों के आर यानि मैं तुम्हारी जुदाई में बहुत बेकरार हूं, बहुत रोती हूं और आप ये समझ सकते हैं कैफियत को, इस एक माँ, इसका बेटा मर चुका है तो वो किस तरह आएसता ही इस तहीं इनसान को सब राता है लेकिन उसकी जुदाई में वो माँ बेकरार है और किस तरह से वो बेकरार रहती है, रोती है, हरूँज अश्कों के आ रहा है नहीं, वो बहुत रोती है अपने बच्ची की जुदाई के गब में, ना परवा हमारी जरा तुमने की, गए छोड़ अच्छी वफा तुमने की, निकर तुमने तुमने तुम्हेरी बिलकुल पर तरप नहीं हूँ, जो बाचे ने देखा میरा पेचाताव दिया उसने मुझ फेर करयो जवाब बच्चे ने जब देखा कि इसकी मा कितनी जो है भो बोल रही है कह रही है अपनी केफित का जयार कर रही है तो पेचाताव जब देखा उसने दिल मेलाना देखा तो उसने मूँ फेर कर जवाब दिया उसकी मा की तरफ से मूँ फेर लिया और जवाब दिया रुलाती है तुझको जुदाई मेरी नहीं इसमें कुछ भी भलाई मेरी कहती है कि तुझे मेरी जुदाई रुलाती है मैं तुझे जुदाई हो गया लेकिन इस मेरी कोई भलाई नहीं है मैं भलाई क्या नहीं है यानि ये कहकर वो कुछ देर तक चुप रहा वो कुछ देर तक चुप रहा दिया फिर दिखा कर ये कहने लगा फिर उसना अपना दिया दिखाया और कहा समझती है तू हो गया क्या इसे तेरे आसों ने बुझाया इसे यानि यह जो मेरा दिया बुझा हुआ हुआ है यह तेरे आसों की वज़ा से बुझा हुआ है अगर तो इतना नहीं रोती तो दिया जो है वो मेरा बुझता नहीं तो इसमें जो मरकजी खियाले बच्चों वो यही है कि जो माबाप हैं उनको ठीक है कि बच्चे जब मर गया वो बच्चा ये बच्चा इसका दुनिया में नहीं है रो रही है और उसके खौब में देखती है लेकिन वो खुद भी गमकीन है बच्चा जो मा के रोने दोने से खुद भी गमकीन हो गया है मा जो रो रही है मा से कहता है कि मेरे दिये को इसी आसों ने बुझा है यह सबक में बात पुशीदा है कि माबाप की रोने दोने से बच्चों का होसला जो है वो पस्त हो जाता है और उन्हें आगे बढ़ने में रुकावट महसूस होती है अब अच्छे कहीं जाना चाहते हैं कहीं कुछ करना चाहते हैं तो क्या होता है कि उससे रुकावट महसूस होती है एक दूसरा मेसेज है यह है एक तो यह है कि दुनिया मा जाएगा जरूर लेकिन उसके जाने का गम तो होता है बहुत गम होता है लेकिन उतना गम नहीं करना चाहिए जितना के वो औरत या मा जो है अपने बच्चे के गम में पेच्चोताब खाती है और किस तरह से वो रोती है बच्चे से शिकायत करती है फिर बच्चा उसको कहता है कि ये दिया तुमारे आसूँ की वज़ा से भुझाया अगर तुम इतने आसूँ नहीं भुझाती है तो मेरा दिया जिस तरह और बच्चों का दिया भुझा हुआ है इसी तरह से ये दिया जलता रहता तो इसमें जो मुश्किल दासते हैं तो मैंने आपको बताई दिये थे जिसमें पेच उताब खाना एक मुहावरा है दिले दिल में गम उखुस्स से घुटना है बेकरार होना है अब इसमें सवाल जो है वो यह है कि खौब में माने अपने आपको किस हाल में देखा किस हाल में देखा कि वो जा रही है बहुत दूर कहीं अंधेरा है उसको रहा नहीं मिल लई है माने आगे बढ़कर क्या देखा उसने देखा कि बच्चों की जमात है उसमें बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने हरे रंग का लिबास पेना हुआ है हातों में उनके जो है वो दिये है और सबके दिये जलना है और उसके बेटे के हात में दिया जो है वो बुझा हुआ हुआ है वो आइस्ता आइस्ता चलता वारा है मा की बेखरारी का सबब क्या है मा की बेखरारी का सबब यही है कि उसके सब बच्चों के दिये जला है लेकिन उसके बच्चे का दिया नहीं जला है लड़के का हाथ में दिया क्यों नहीं जला है लड़के का हाथ में दिया इसलिए जला है वो यही है कि माबाप को रोने धोने से बच्चों का होसला पस्त होता है और रोने आगे बढ़ने में भी रुकावट महसूस होती है और इस में कुछ और एक्टिविटीज हैं, कुछ और सरगर्मिया हैं जो आप लोग कर सकते हैं सबसे पहले तो इस नजम को बहुत अच्छी तरीख से पढ़िए, समझेए, समझने के बाद इसका जो खुलासा है, यानि आप इसके बारे में कुछ चंद जूमले लिखिए, एक पेराग्राफ के तोर पर कि नजम जो है, किसकी लिखी हुई है कि आप खुलासा लिखेंगे, जो इसमें यह लिखेंगे, यह नजम अल्लावा इग्बाल ने लिखिये लिखेंगे है और बहुत के बहुत 가지 perspective है पर उसके बारे में लिखें और उसके मरकजी खयाओ और बखीए अब इसमें आपने जो इस नजम ती इस नजम का खुलासा एक परग्राफ में आप लोग लिखेंगे नजम को खुब अच्छी तरह पढ़िए समझिए और समझने के बाद उसको लिखिए ऐसे ही है कि मुस्रे मुकमल करने हैं जैसे कि पिछली नजम में हमने किये थे मैं सोई जो एक शब तो देखा ये खौब बढ़ा और मेरा इस तरह जिस से मेरा इस तरह समझती है कि तू क्या हुआ इसे तेरे आंसों ने बुझाया इसे तो इसको अगर आप जबानी याद कर लेते हैं नजम को तो ठीक है लेकिन जब पढ़ें तो इस तरह से पढ़िए कि नजम को जैसे कि मैंने पहले बताया आपको कि नजम को मौजूनियत के साथ मुनासिब लबो लेजे और उताव चड़ाओ के साथ और एक लहमे और क्या नजम में क्या बात किस तरीके से कही जा रही है या क्या उसका मौजू है उस रंग को देखते हुए आपको नजम को पढ़ना है अगर खुशी का है तो खुशी के इजहार की तरह से उस नजम को पढ़ना उस यांग में अगर जैसे गमजदा है जैसे ये मा है गमजदा है तो इसको हमें ऐसी आइस्ता इस्ता पढ़ना है और उसको समझना है फिर हैं नीचे लिखे हुए लफ़ों को अपने जुम्लों में इस्तमाल कीजी तो आप इसमें कुछ लफ़ों है इस्तराब है मुहाल है अजल है पेच उताब है तो इनको आपको जुम्लों में इस्तमाल करना है ये भी एक एक्टिविटी है इसको आप जुम्लों में इस्तमाल करके लिखिए पिर हैं लफ़ों के मतदाद हैं जैसे जवाब है जवाब का उल्टा यानि इसका मतदाद सवाल हो जाएगा बेकरार का करार हो जाएगा दूर का नजदीक हो जाएगा ये पास हो जाएगा और इसी तरह से वफा का जफा हो जाएगा इस तरह के बहुत से लफसे लफसे आप इस किताम में से देखकर उनको उनकी मतज़ाद जो है वो लिख सकते है पिर नजम का खुलासा जैसे मैंने का अपने अलफाज में लिखिए जवाब लिखें तो उसमें बहुत ज़्यादा तफसील ना लिखें भलके एक पेराग्राफ में इस नजम को लिख दीजे इस नजम को आप इसको अपने घर में या स्कूल के स्टेज पर ड्रामी की सुरत म यही है कि एक स्टेज पर जब आप इस ड्रामी को पेश करेंगे या घर में भी आप इसको जब स्टेज करेंगे इस नजम को तो उसमें बच्चों की खतार दिखाई जाएगी जिसमें वो सब जिल्बास पहने होंगे इनके हाथ में दिया होगा सब के दिये जल्ला होंगे लेकिन पीछे एक बच्चा जो है उसका हाथ का दिया बुझा होगा और पिर इस नजम को जो है बहुत ही गा कर चेकता है तो लजव है बहुत अच्छे डंग से इसको पेश किया जा सकता है तो याद आप अपने घर में अपने घर वालों के साथ क्योंकि आज कर चुटी आ है अब ही सिर्फ जो है आपकी ओनलाइन पढ़ाई हो रही है तो ओनलाइन के तहद मैं आपको सिर्फ यही एक्टिविटीज आपको में दूंगी कि आपके खुलासा नजम को पढ़ना और दूसरी के स्कूल को जो ड्रामी के शकल में पेश करना बहुत आराम से इसको पेश देखने वाला यह अलफाज किसी काम की करने को जाहिर कते हैं इसमें फाइल कहा जाता है पांच इसमें फाइल वाला के साथ बनाईए देखने वाला रोने वाला हसने वाला इस तरह से करके आप पांच इसमें फाइल जो है वो बना सकते हैं और उनको लिख सकते हैं अच्छ पढ़ें तो और जादा अच्छे तरीके से इन नजम को बलकर नजम के आपको जो है वो तरन्नुम से भी कुछ नजमे बहुत से बच्चों ने गाई हैं वो भी आपको इस पर मिल जाएंगी और हमारे इंसियाटी ओफिशल पर भी इस इंसियाटी ओफिशल पर हमारी ओडियो माँ के खौब को बैयन किया गए जैसे के पहले मैंने बताया वो अपने बेटे को खौब में देखती है अपने बेटे को कि वो जमाएत के साथ में है और सबके दिये जलते हुए हैं लेकि उसका दिया बज़ा हुआ है वो दूसरे रड़कों के पीछे पीछे आस्ता चला ह कि मां को दिख को बड़ा दुक होता है कि इसके बेटे का दिया कियों ब temosक हाँ चलना है तो फिर जब बचा रोने दोने से बुद भी हो जाता है मां से कहते हैं कि यो द campaigns हो तो इसके वजह से मेरा ईजा रुष्छा हुऊ और इस ही आस में इस दुह ये को बजा दिया है तो इसमें जो बात एक दूसरी बात निकल कर आती है वो यह होती है कि मावाप के रोने दोने से बच्चों का होसला जो है वो बलन नहीं होता बलके पस्त हो जाता है और उन्हें आगे बढ़ने में काफी दुश्वारी पेश आती है काफी रुकावट मैस होती है तो बच्चों आज हमने ये नजम पड़ी जिसका नाम था मा का खौब तो आपको मा का खौब नजम कैसी लगी या आपने अगर कोई खौब देखा हो तो उस खौब को भी आप जो है वो लिख सकते हैं तो मा का खौब आपको नजम कैसी लगी तो क्या अच्छी गेर कोई किसी से जधा हो जाता है, या तरहिता हो छिआआ कि प्रिख कर दो जा हिए मै छिए जाए है, लेकर इतना zजाद बृत effort कन ऐख जो बिए मतहे हैं तूम को अिए ने पे हों देना महें आ पर जो है, आप पके साहत क ciहा है neighbor कर सकते हैं की शकल में मेरी मा के अन्वान से लिख सकते हैं और मा का खुआप नजम का मरकिजी ख्याल अपने घर में डिसकस करके उसको भी लिख सकते हैं बचों जैसे के मैंने आपको सबक के शुरू में बताया था कि यही नजम अलमा अकबाल की लिखी हुई है और उनका पूरा नाम था शेख मुहमद अकबाल तो थोड़ा सा आज हम उनके बारे में भी जान लेते हैं कि शेख मुहमद अकबाल जो थे 1877 में स्याल कोट पंजाब में पैदा हुए इतिदाई तालिम जो मदर्से में हासिल की उन्होंने अंग्रेजी मिशन स्कूल से इंटरेंस के इमताहन को पास किया लाहोर से बीए किया बीए की डिग्री हासिल की फिर औरियंटल कॉलेज और बाद में गॉवर्मिन कॉलेज में प्रोफेसर के ओधे पर फायस हुए कैमरी से बेरिस्ट्री का इमताहन पास किया जर्मनी से फलसफे में डॉक्टरेट के लिए इनको डाक्टर मुहमद इकबाल कहा जाता है इन्होंने फलसफे में पीचडी किया था इकबाल को बच्पन से ही शायरी से खास लगाओ था उन्होंने शेयर कहने शुर ठाइब बहुत बड़े शायर थे लेकिन और उर्दू और फारसी दोनों जबानों में इन्होंने शायरी कि अगबालना है इनकी जो मझमुए है उन्होंने नजमें भी लिखी घ्जलें भी लिखी उनिस सु आर्थी समयन का इंतखाल हुआ इनके जो मझमुए हैं जो इनके मुहम्मद अग्बाल ने जो अपनी शायरी जो इन्होंने शायरी की वो इनकी जदतर प्यामी शायरी है एक प्यामी शायर की रूप में यह हमको नजर आते हैं और बहुत सारी नजमे जो हैं हमारी टैक्स बुक जो अर्दू की दर्सी किताबे हैं उनमें शामिल हैं तो देख मक्रा और हमार के मख्रा के जान ऐसा रख सोब YOUR मेनी दाज मेंजिए पर नखिद्या में। घिलरी को समय में बड़ा हुआता है। टो उसको बहुत अच्छे में उन्हें मारो मुख्या युछा आ है। उसम में मकड़ा और मक्षी नजम में भी जद्म मक्षी को अपने ज़ान प्सा लेता है। आपके छिक्राइविक्ष नसमें म कश्म की नजम परना है। इन समस्हों मुंध हमंगे। जिस तरह से यह मकड़ा और मक्खी नजम है जो हमारी इसी किताब में आठ्वी क्लास की किताब में आगे चल कर हम पढ़ेंगे तो उसमें मकड़ा जो है उसकी मक्खी की बहुत तारीफ करता है जूटी तारीफ करता है और वो जो है उसके दाम में आ जाती है और मकडा जो उस मक्षी को खा जाता है ऐसी जो नाजम है पहाड और गलेरी तो पहाड और गलेरी में भी यही चीजी दिखाई है कि वो पहाड आपने ओपर बहुत गरूर है कि मैं बहुत बड़ा हूं गलेरी से कहता है कि तुम तो बहुत छोटी हो तो तो उस पर वो जो है ना कोई पहाड ये कहता था एक गिलेरी से तुझे हो शर्म तो पानी में जाके डूम मरे ये नजम की शुरुआत इस तरह से किये तो पहाड गिलेरी से क्या कहता है तुझे हो शर्म तो पानी में जाके डूम मरे तो ये च्छालिया ही जरा तोड़ कर दिखा मच को तो इस तरह से वह यह कहती है तो इसमें कहने का मतलब यह है कि हर चीज के अपनी एहमियत है बड़ी से बड़ी चीज के अपनी एहमियत है जहां पर पहाड की अपनी हैसियत है ऐसी गलेरी की भी है तो इसनी कसी को किसी से कमतर नहीं समझने सब्स, ना किसी से कसी का मकावला करना चाएए, बालके ये है कि हर इंसान पैर जित्की सलाहीत होती है, उसके साथ से कहाता है Pan달 peppers भी अब पहाड एव एक जगा हुआ है बेशाल हैं, बहुत उंचा है, सब कुछ है लेकिन गिलेरी जो है वो छोटी है लेकिन छोटी होने के साथ-साथ वो अपने दरखतों पे दोड़ती फिरती है तो उसको यही कहती है जवाब देती है कि उसको पता नहीं क्या क्या बोलता है कि तू पता नहीं क्या समझती है अपने आपको लेकिन तो कुछ भी नहीं है और मैं तो ते रहा कि बहुत विशाल हूँ, बहुत उंचाऊँ हूँ तो इस पर गिलेरी जो है उसको यह कहती है अगर इतना ही तू है तो छालियां तोड़के दिखा इसकी मिसाल इस तरह से यह जैसे जहां पर सूई का काम है बना सूई काम करेगी ठीगा या ना मा पर हम भाले से काम नहीं लिए सकते भाले से क्या करते हैं? जमीन खोते हुँ उस सूई सी किसी चीज को सिया जाता है तो हर चीज की इस दुनिया में एक अहमियत है चाहे वो पहाड हो, चाहे गिलेरी हो, चाहे चीटी हो, चाहे कोई भी और जानदार हो तो इसनिए किसी को किसी से मुकाबला करना या किसी को कमतर बताना बहुती गलत बाते, अच्छी बात नहीं है बलके सब इनसानों की तरह से हर इनसान में कुछ खूविया होती है, कुछ खूविया होती है इसी तरह से किस में कुछ खूविया है, किस में कुछ खूविया है लेकिन हमें क्या करना है, हमें खूवियों को देखना है, खूवियों को नदर अंदास करना है तो इस तरह आते आपने अलाहिमावाल की जो नजमे है अब जैसे लब पे आती ये दुआ बन के तमना मेरी जिन्देगी शमा की सूरत हो खुदाया मेरी तो ये नजम जो है बच्चे की दुआ है लब कहते हैं नि मेरे होटो पे दुआ थी कि मेरी जो जिन्दिगी है वो शमा की मानने दो जिस तरह से शमा यानि मॉंबती रोशनी खुद जलती है और दूसरों को रोशनी देती है दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए हर जगा मेरे चमकने से उजाला हो जाए यानि मैं ऐसे से काम करूँ कि दुनिया में जो अंधेरा पहला हुआ है वो खत्म हो जाए और हर जगा मेरे चमकने से जाला हो जाए मैं दुनिया में ते अच्छे अच्छे काम करूँ मेरे अलाह बुराई से बचाना मुझको नेक जो राह उस रहा पर चलाना मुझको फिर अलाह से दौा कर रहा है बचा कि मुझे नेक रहा पर चला और मुझे हर बुराई से बचा तो ये जितनी भी नजमे है बड़ी सबाक खामूश नजमे है उसमें एक ना एक कोई न कोई पेगाम दिए गया है जिय scared है नजमे माबा का फ़़ाब इसमें भी क्यों पेगाम दिए गया है वो यह दिया गया है कि बच्चों मावाब के रोने दोने से बच्चो के होसले जो हिरते हैं, तो बच्चों का होसला पस्त नहीं होँने देना चाहिए है उनको आगे बढ़नी की तरफ रागीब करना चाहिए। इसे पहार रों गलहरी जिसको अकबाल ने अपनी नजमों के जरीए पेश किया है और जो मा का खाब नजम है उसमें भी यही बताने की कोशिश की है कि हमेशा जो है बच्चों को आगे बढ़ने की निये राखिब करना चाहिए और मावाब को जादा रोना दोना नहीं चाहिए उससे बच्चों के व साथ में करा दिया है ताकि आप इनकी जो दो नजमे मैंने बताई हैं उनको भी पढ़ हैं और इसके लावा और नजमे भी आपको मिल जाएंगी जो उनकी मजहुएं में मजहुएं के मैंने नाम लिये हैं बांगी दराज, अर्ब कलीम, बाल जिब्रेल, और मुगान हिजास तो इन मज़ीँ नजमों को भी पढ़ सकते हैं, घजले भी लिखिए हैं अगर घजले चाहें तो भी पढ़ सकते हैं, तो इस तरह से आप लोगों ने आज इस नजम को सरी तरीखे से परणा, मौदूनियों से परणा, सही लावरारोजी के साथ बरना, इस नदम की तफ्ही उसके मर्गजी कयाल और उसके कुलासी को लिखना सीखा तो मैं समस्ती हूँ आज ये रजम आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई होगी तो इसके साथी बहुत बहुत शिक्रिया साथियो अभी आपने सुना पाठ्यक्रम पर आधारित श्रिंखला ध्वनी शाला निर्माण सहयोग मिनाक्षी कुग्रेती तनु गुपता और जगवंधु जाना ध्वन्यंकन बटी लैंग लिंग्डो और शानु मुक्सीम निर्माण अजी थोरो तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत